Hello Friends, KS Computer में आपका सौगत है, आज हम Dialog Element के बारे में पढ़ेंगे. किसी भी वेब पेज पर पॉपप Dialog Box बनाने के लिए हम Dialog Element को यूज करते हैं. Dialog Tag HTML5 में नया आया है, यह Tag Dialog Box को रिप्रिजेंट करता है. Dialog Element के साथ हम Open Attribute को यूज करते हैं, जो कि एक Boolean Attribute है, आईए, अब हम इसको Practical करके देखते हैं, यहाँ पर देखिए, मैंने HTML Document बनाया हुआ है, और इसका Result हम यहाँ पर देखेंगे, अब यहाँ पर मैं Dialog Tag को यूज करने वाला हूँ, Dialog, और यहाँ Dialog Close करते हैं, इस तरीके से, और यहाँ पर हम बीच में, अपनाय एक Message लिख देते हैं, This is an Open Dialog Window, इसको Save करते हैं, Refresh करते हैं, देखिए, अभी इसमें कुछ भी नहीं आया है, अभी हमें यहाँ पर Open Attribute को यूज करना पड़ेगा, इसको Save करते हैं, Refresh करते हैं, यहाँ पर देखिए, यह Dialog Box आ गया है इस तरीके से, यहाँ पर हमें Open Attribute को यूज करना पड़ता है, क्योंकि Dialog जो होता है, यह By Default Close होता है, Open को यूज करके, हम इसको Activate कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही मिलते हैं, अगले वीडियो में किसी नए Element के साथ, तब तब के लिए Bye!